जम्मू-कश्मीर के भारत में विलय के बाद से ही Pakistan लगातार इस पर कब्जा करने का प्रयास करता रहा है। Pakistan यदा कदा अंतर्राष्ट्रीय मंच पर Kashmir का मुद्दा उठाकर धरती का स्वर्ग कहे जाने वाले इस क्षेत्र को हथियाने की कोशिश करता रहता है। आइए जानते हैं कि कैसे हुआ था जम्मू-कश्मीर का भारत में विलय।
Indian Independence एक्ट उन्नीस के अनुसार ब्रिटिश सरकार ने ब्रिटिश इंडिया को भारत, Pakistan और 580 रियासतों के रूप में आज़ादी दी थी। 15 अगस्त उन्नीस को भारत एक स्वतंत्र देश बना। जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू-कश्मीर के शासकों ने भारत के साथ विलय नहीं किया। भारत ने जूनागढ़ में जनमत संग्रह करवाया, जिस वजह से वहां की जनता ने Pakistan के बजाय हिंदुस्तान के साथ विलय करने का फैसला लिया। इस तरह से 9 नवंबर उन्नीस को जूनागढ़ भारत का अहम हिस्सा बना। वहीं सेना की कार्रवाई के बाद 17 सितंबर 1948 को हैदराबाद का भारत में विलय हो गया।
जम्मू-कश्मीर रियासत में उस समय Maharaja Hari Singh का शासन था। वे महाराजा गुलाब सिंह के वंशज थे जिन्होंने जम्मू-कश्मीर रियासत को अंग्रेजों से खरीदा था। दरअसल 16 मार्च 1846 को ब्रिटिश के कब्जे में आने के बाद Kashmir एक देशी रियासत बन गया। इसे जम्मू-कश्मीर के महाराजा गुलाब सिंह ने अंग्रेजों से खरीदा था। हालांकि इस बात का अंग्रेजों को बाद में बहुत पछतावा रहा। जम्मू-कश्मीर अकेली ऐसी रियासत रही जहां पर अंग्रेजों का राज नहीं चल सका।
भारत आजाद हुआ तो Pakistan अलग देश बन गया। Pakistan के संस्थापक मोहम्मद अली जिन्ना की नज़र Kashmir पर थी। उन्होंने जम्मू-कश्मीर में कबायलियों का हमला करवाया। 24 अक्टूबर उन्नीस को तड़के हजारों कबायलियों ने राज्य पर हमला बोल दिया। ऐसे में Maharaja Hari Singh ने भारत से मदद मांगी। 25 अक्टूबर को तत्कालीन गृह मंत्री सरदार Vallabhbhai Patel ने वीपी मेनन को श्रीनगर भेजा और उन्होंने Maharaja Hari Singh से विलय की मंजूरी ले ली। 26 अक्टूबर को जम्मू-कश्मीर भारत संघ का हिस्सा बन गया। इस आशय के समझौते पर हस्ताक्षर होते ही भारतीय सेना ने Operation Gulmarg के तहत जम्मू-कश्मीर पहुंचकर हमलावर पड़ोसी की सेना के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। जिन्ना ने इस पर भी चाल चली। उन्होंने अपने ब्रिटिश मित्र कमांडर सर डगलस ग्रेसी से मदद मांगी और उसे जम्मू-कश्मीर में दो ब्रिगेड भेजने को कहा। पहली ब्रिगेड जम्मू जाती और Maharaja Hari Singh को गिरफ्तार करती और दूसरी Kashmir पर कब्जा करती, लेकिन ग्रेसी ने उनकी बात मानने से इनकार कर दिया और जिन्ना का जम्मू-कश्मीर पर कब्जा करने का सपना धरा का धरा रह गया। इस लड़ाई में Kashmir का कुछ हिस्सा Pakistan के कब्जे में चला गया। Kashmir आज तक दोनों देशों के रिश्तों में तल्खी की वजह बना हुआ है। कोई कुछ भी कहे, लेकिन जम्मू-कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है और हमेशा रहेगा।